जिस समय हमारे मंदिर की स्थापना हुई यहाँ, उस समय यहाँ पर कुछ नहीं था। कि जहाँ पीपल की जड़ घूम कर वापस पीपल में चली जाए, बाकी आपको ऐसा पूरे भारत में कहीं नहीं मिलेगा, एकदम अद्भुत है। या एक और शिवलिंग में रखूंगा यहाँ तो वो भी शिवलिंग को घेरेगा, क्योंकि पीपल उनको घेरना ही चाह रहे हैं तो उनको घेरते ही रहेंगे वो।
नमस्कार, मैं सचिन कुमार और आप देख रहे हैं saugandh TV. अक्सर आप देखते हैं कि मंदिर के अंदर अद्भुत कार्य होते हैं, लेकिन हम ऐसे जगह हैं बंगाली मार्केट, यहाँ पे एक shiv शक्ति मंदिर है। यहाँ पे भी एक अद्भुत कारनामा हुआ है। जब ये मंदिर बना था, यहाँ मूर्ति की जब स्थापना हुई थी, उस टाइम पेड़ साइड से जा रहा था, पीपल का एक पेड़ था जो साइड से जा रहा था। आपको मैं विजुअल्स दिखाऊंगा कि किस तरह मंदिर के स्थापना के बाद जब मूर्ति रखी गई, मूर्ति के चारों तरफ जो पीपल का पेड़ का जो जड़ होता है, उन्होंने उस जड़ के थ्रू पूरा घेर लिया गया। ऐसा कभी नहीं होता कि पीपल का पेड़ का जड़ जो है फ्लेक्सिबल होता है, वो बहुत, बहुत कम अकड़ता है, इधर उधर होता है। यहाँ पंडित जी से भी हम बात कर लेंगे, तब तक आप विजुअल्स देखिए, आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मंदिर की मूर्ति की स्थापना होने के बाद कैसे पीपल ने पूरे मंदिर में जितना भी मूर्ति थी उसे घेरते हुए अपना फिर पीपल में ही समा गया वो जड़। आइए हम पंडित जी से भी बात करते हैं इस बारे में, ये अद्भुत कैसे।
जो कुछ सिखाया उन्होंने मुझे सिखाया। और जिस समय हमारे मंदिर की स्थापना हुई यहाँ, तो उस समय यहाँ पर कुछ नहीं था, केवल एक हमारे वो बड़े वाले शिवलिंग हैं रखे हुए, वही थे। उसके बाद फिर यहाँ नत्थू वालों ने मंदिर का निर्माण कराया, सारा पत्थर वगैरह सब लगाया। यहाँ पीपल नहीं था, पीपल का पेड़ ही था केवल। और उसके बाद स्थापना के बाद shiv परिवार को पूरे को घेरते हुए पीपल अपने आप ही पीपल पीपल में चले गए, जबकि ऐसा बहुत कम होता है। और पूरे भारत में मैं गारंटी लेता हूँ कि ऐसा आपको कहीं नहीं मिलेगा। ये एक भोलेनाथ का एक बहुत बड़ा भ्रम, एक बहुत बड़ा चमत्कार ही है ये कि जहाँ पीपल की जड़ घूम कर वापस पीपल में चली जाए, बाकी आपको ऐसा पूरे भारत में कहीं नहीं मिलेगा। एकदम अद्भुत है और आश्चर्यजनक।
बता रहे थे कि आपने एक स्थापना एक खुद की थी, उस टाइम वो जड़ सिर्फ ये राउंड ही हुआ था, लेकिन उसके बाद फिर जड़ ने उसे भी घेरता हुआ चला गया।
वो जो काले वाले शिवलिंग हैं वो मैंने अपने हाथ से स्थापना उनकी की है, और उसके बाद वहाँ कुछ नहीं था। अब उसके बाद जब मैंने स्थापना की तो उसके साल दो साल बाद ही उसके पीछे से भी पीपल आए और वो वापस उसी पुरानी जड़ में मिले और वापस वहीं चले गए। यानी कि वो पीपल के चार, अपने हमारे shiv परिवार के चारों तरफ ही पीपल रहना चाहते हैं। इसलिए मैं अब इनका यहाँ का अपने मंदिर यहाँ का नाम बदलना चाहता हूँ थोड़ा सा। अब मैं इनका नाम पिपलेश्वर महादेव रखूँगा, इस मंदिर का नाम मनोकामना पूर्ण पिपलेश्वर महाराज मंदिर। अब और हमारे सभी परिवार को, हमारे को सबका इनका आशीर्वाद मिला हुआ है।
क्या लगता है कि अगर आप अभी एक और मूर्ति अगर स्थापित करें तो उसे भी घेरता हुआ चला जाएगा?
हाँ, शिवलिंग अगर होंगे, अगर मैं इनको उठा के कहीं और भी रखूँगा तो वहाँ भी पीपल आएंगे।
या एक और शिवलिंग में रखूँगा यहाँ तो वो भी शिवलिंग को घेरेगा, क्योंकि पीपल उनको घेरना ही चाह रहे हैं तो उनको घेरते ही रहेंगे वो वो चाहे कहीं भी रखूँ मैं। ये पीपलेश्वर महाराज की ये, ये इतना बड़ा आशीर्वाद है कि ये पीपल हमारे, मैंने तो अक्सर देखा है कि कहीं पीपल मुड़ते नहीं हैं।
पीपल का जो बताया जाता है जड़, वो एक ही जगह रहता है, वो घूमता उमता ज़्यादा नहीं है।
अजी यहाँ देखिए, यहाँ आपके आंखों के सामने की बात है, आप देख रहे हैं। और मैं तो कहता हूँ आपके दर्शक सब देखें और आके यहाँ दर्शन करें, ताकि उन्हें भी उन, बने भोले बाबा का आशीर्वाद मिले। बस मैं तो यही कहूँगा सबको इनका आशीर्वाद मिले, सब फले फूलें, सब आके दर्शन करें।
तो जैसा कि आपने देखा, मैं आपको एक दिखाना चाहता हूँ कि आप ये देख सकते हैं, मूर्ति इतने इतनी दूर ही थी पहले, तो इसे पीपल ने ऐसे घेर लिया। फिर ये ये मूर्ति की स्थापना बाद में हुई, तो उसके बाद पीपल का जो जड़ है उससे भी अंदर से निकला और फिर ये जड़ जो है पूरा फिर पीपल में ही समा गया। ऐसा बहुत कम देखने को मिलता है। ये महादेव की कृपा है, अद्भुत नज़ारा है ये कि जो पीपल का पेड़ का जड़ है महादेव को घेरते हुए, मतलब पूरा परिवार को घेरते हुए फिर पीपल में ही समा गया। ये बहुत कम देखने को मिलता है आजकल के डेट में। ये एक अद्भुत नज़ारा है, शिव जी की कृपा समझें इसे। एड्रेस यहाँ पे आने के लिए आपको बारह खंबा रोड मेट्रो उतरना पड़ेगा और यहाँ बंगाली मार्केट है, वहाँ आके आप बस बगल में ही ये मंदिर है, छोटा सा मंदिर है, नाथूराम स्वीट्स के जस्ट बगल में ही है। यहाँ आके आप दर्शन कर सकते हैं और ये अद्भुत नज़ारा आप भी देख सकते हैं। और ऐसे ही तमाम बड़ी खबरों के लिए बने रहे हमारे साथ, देखते रहे saugandh tv. धन्यवाद।
आप देख रहे हैं saugandh tv, सौगंध वतन की।